प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है sidh sidhant padhati के इस व्याख्यान में। इससे पहले हमने जो नेट जो पाठ्यक्रम है उसके अनुसार जितने भी जो पांच ग्रंथ उन्होंने शामिल किए हैं, जो सम्मिलित किए हैं, उनके चार ग्रंथों की हम आपके सामने व्याख्या कर चुके हैं, उनकी चर्चा हम आपके सामने कर चुके हैं। उन चार व्याख्यानों में सबसे पहले हमने gherand sanhita की हमने चर्चा आपके सामने की, shiv sanhita की चर्चा हमने आपके सामने की, हठ प्रदीपिका की चर्चा हमने आपके सामने की, उसके बाद हठ रत्नावली की चर्चा हमने आपके सामने की। आज अंतिम जो ग्रंथ है, हठ, हठ योग का जो अंतिम ग्रंथ है अकॉर्डिंग टू net syllabus, उसमें जो अंतिम जो पांचवा जो ग्रंथ है, हठ योग का जो मुख्य जो ग्रंथ है वो sidh sidhant padhati है, जिसको आज हम आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। किस प्रकार के योग की इसमें चर्चा की है, किस कितने इसमें अध्याय हैं, कौन इसके रचयिता हैं, क्या इसका काल रहा है, किस प्रकार के योग की बात ये जो ग्रंथ है वो करता है और कौन इसके रचयिता आदि विषयों पे हम आपके सामने अभी चर्चा करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन जानेंगे कि sidh sidhant padhati का परिचय क्या है। तो सबसे पहले परिचय में हम देखते हैं कि जो ये पुस्तक है, जो sidh sidhant padhati है, उसका परिचय है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट जो पद्धति है, जो सिद्धों, सिद्ध का अर्थ है, सिद्ध का अर्थ है योगी, या जो योगी पुरुष हैं, जो महान जो पुरुष हैं। सिद्धांत का अर्थ है निश्चित जो मत है, अर्थात उस जो योगी हैं वो एक निश्चित मत पे चलने वाले होते हैं। और जो पद्धति होती है उसका अर्थ होता है एक जो सरल जो मार्ग होता है। इसको तीन भागों में हम डिवाइड करेंगे। तो उसके ऊपर जो आधारित जो ग्रंथ है उसका उसका नाम sidh sidhant padhati है। इसमें छह अध्यायों की चर्चा की गई है, छह तरह के अध्याय हैं, उसको उपदेश के रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया है। बहुत सारे श्लोक इसमें मौजूद हैं, बहुत सारे <laughs> बहुत कई तरह के योग की चर्चा इसमें की गई है। इसके बाद हम मीनिंग जानेंगे, मीनिंग ऑफ sidh sidhant padhati। अर्थात जैसे मैंने आपको बताया, सिद्ध, इसको तीन भागों में हम बांटेंगे। पहले सबसे पहले सिद्ध, सिद्ध का अर्थ है महान योगी, सिद्धांत का अर्थ है एक निश्चित मत, और जो पद्धति है उसका अर्थ है एक सरल मार्ग। अर्थात जो जो सिद्ध जो योगी हैं, सिद्ध योगियों के द्वारा एक जो निश्चित मत को जो निर्धारित किया गया है, उस निर्धारित मत पे चलने का जो सरल और जो सुगम जो मार्ग है उसको sidh sidhant padhati कहते हैं। अर्थात जो sidh sidhant padhati है उसमें इस तरह के योग की व्याख्या की है। बहुत महान जो योगी हुए हैं, जो योग के क्षेत्र में जिन्होंने सिद्धि प्राप्त की है, उनके द्वारा अनुभूति जो मार्ग है, उन्होंने जो अनुभव किया, उसको जो प्रत्यक्षीकरण उसका किया है, उस प्रत्यक्षीकरण के मार्ग का जो अनु, के अनुष्ठान की बात वो इसमें करते हैं कि जो सामान्य व्यक्ति है वो भी किस प्रकार से <coughs> साधना करता हुआ, किस प्रकार से योग के अंकों का अंगों का पालन करता हुआ सिद्धि प्राप्त कर सकता है या योग मार्ग को प्राप्त कर सकता है। उसको एक निश्चित और एक सरल मार्ग की जो व्याख्या है वो sidh sidhant padhati का अर्थ है, वही इसका मीनिंग है। उसके बाद हम जानेंगे ऑथर के बारे में कि कौन इसके लेखक हैं, कौन इसके रचयिता हैं। तो इनके जो रचयिता हैं वो गुरु gorakhnath ji हैं, जो हठ योग के बहुत बड़े आचार्य हुए हैं, बहुत महान योगी हुए हैं। इनके बारे में मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ करना चाहता हूँ।
कि जो ऑथर हैं, जो लेखक हैं, गुरु gorakhnath ji हैं, जो कि नाथ संप्रदाय के या हम हठयोग परंपरा के कहें, एक बहुत ही माने हुए और एक बहुत ही सुलझे हुए योगी रहे हैं। और इनका जो काल रहा है वो दसवीं शताब्दी के आसपास का इनका काल माना गया है। तो जो हठ रत्नावली है, जिसको हम आगे पढ़ेंगे, ईरा ऑफ सिद्ध सिद्ध सिद्धांत पद्धति, कि इस पुस्तक का काल क्या रहा है, तो इस पुस्तक का काल भी दसवीं शताब्दी के आसपास का ही रहा है, ऐसा विद्वानों का मत है। वैसे इनके जो निश्चित जो स्थान है जन्म का, उसके बारे में भिन्न भिन्न बातें हैं, कहीं कहीं कई चीज़ों को उन्होंने डिफाइन किया है, अलग अलग तरह के लेखक अलग अलग तरह के इनके जन्म स्थान की बात करते हैं। परंतु यदि आप देखेंगे कि जो भारत है, भारतवर्ष में जो भक्ति जो आंदोलन था, जो धार्मिक आंदोलन है, जितने भी धार्मिक आंदोलन हुए उसमें भक्ति आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट आंदोलन रहा। उस भक्ति आंदोलन के पूर्व जो आंदोलन रहा वो योग का था और उसके जो रचयिता थे गुरु gorakhnath ji थे। उस समय पे पूरे भारतवर्ष में हर घर में और हर व्यक्ति योग का अनुसरण करने वाला था। जिस प्रकार आज हम देखते हैं, आज भी इक्कीसवीं सदी में योग युग में प्रवेश कर चुके हैं। जवान, बूढ़ा, बच्चा, सबने योग की प्रामाणिकता को माना है और सब इसका अनुसरण में लगे हुए हैं। किसी भी पार्क में आप चले जाओ, कोई घर आपको ऐसा मिल सकता है जिसमें योग ना होता हो, लेकिन कोई व्यक्ति ऐसा आपको नहीं मिलेगा कि जो योग ना करता हो। योग सभी व्यक्ति करते हैं, घर में कोई ना कोई व्यक्ति जरूर योग करता हुआ आपको मिलेगा। इसलिए आज भी योग का युग है। इससे पूर्व जो योग की जो क्रांति थी, उस क्रांति का जो श्रेय है वो गुरु gorakhnath ji को जाता है। इसकी परंपरा की मैं सबसे पहले आपको बात की बात करूं तो हठ योग जो परंपरा है, हठ योग परंपरा के जो आदि जो प्रवक्ता हैं वो भगवान शिव रहे हैं। भगवान शिव को आदिनाथ कहा गया है। जैन की नाथ जो संप्रदाय है, नाथ जो परंपरा है, नाथ जो सिस्टम शुरू हुआ है वो भगवान शिव से हुआ है। सबसे जो पहले जो नाथ है, आदिनाथ का अर्थ है जो सबसे पहले पहले नाथ हैं वो भगवान शिव रहे हैं। उसके बाद गुरु मत्स्येंद्र नाथ उनके शिष्य रहे हैं, उन्होंने इस परंपरा को आगे बढ़ाया। गुरु मत्स्येंद्र नाथ के जो शिष्य रहे हैं वो गुरु gorakhnath ji रहे हैं। इसके बाद गैवीनाथ, चरपटीनाथ, मीननाथ आदि बहुत सारे हठ योगी हुए हैं। परंतु जो कार्य, जो काम, जो एक आंदोलन के रूप में योग को प्रसारित करने का उस समय पे दसवीं शताब्दी में जो जो श्रेय जाता है वो केवल और केवल और केवल गुरु gorakhnath ji को जाता है। उनके जैसा महान योगी कहते हैं, बहुत सारे विद्वान कहते हैं, अब तक उनके जैसा महान योगी कोई नहीं पैदा हुआ है। और उस समय पे जिस प्रकार योग को एक आंदोलित किया था उन्होंने, योग को एक आंदोलन के रूप में जिन्होंने शुरू किया था, जिसका रिजल्ट आज भी हम देख रहे हैं कि आज भी योग एक आंदोलन के रूप में हमारे बीच में विद्यमान है। इससे पहले कुछ समय पहले योग प्राय लुप्त हो चुका था, बहुत कम योग की बात रह गई थी, योग के ग्रंथों की बहुत कम रचना हुई, उनका अनुवाद बहुत कम हुआ है, इस प्रकार की चीज़ें रही। लेकिन इसके बाद जो गुरु gorakhnath ji हैं उन्होंने संस्कृत और हिंदी दोनों भाषाओं में बहुत से ग्रंथों की रचना की है। बहुत सारे ग्रंथ हैं, जिस प्रकार इसमें गोरख कौमुदी इनका ग्रंथ रहा है, गोरख पद्धति इनका रहा है, गोरख कवच इनका रहा है, गोरख शतकम की इन्होंने बात की है, योग शास्त्र की बात इन्होंने की है, गोरख चिकित्सा की बात इन्होंने की है, योग चिंतामणि के ग्रंथ की रचना इन्होंने की है, योग बीज ग्रंथ की चर्चा इन्होंने की है, हठ संहिता की चर्चा इन्होंने की है। वह हठ योग की परिभाषा देते हुए वो sidh sidhant padhati की इन्होंने रचना की है। तो असंख्य ग्रंथों की इन्होंने रचना की है हिंदी और संस्कृत भाषा में, <coughs> जिसका अनुवाद बहुत सारे लेखकों ने किया है। उसके बाद योग की जो डेफिनेशन है, हठ योग की जो डेफिनेशन है, जो परिभाषा है, उसको भी गुरु gorakhnath ji बताते हैं कि जो चंद्रमा और सूर्य है, अर्थात जो सूर्य और चंद्र का जो मिलन है वही हठ योग है। यानी कि है का अर्थ है चंद्रमा और ठ का अर्थ है सूर्य। इस प्रकार का जो है और ठ का जो मिलन है वो ही हकार और ठकार, उनके श्लोक की बात भी sidh sidhant padhati में गुरु gorakhnath ji करते हैं। गोरख संहिता की की रचना भी इन्होंने स्वयं की है। इस प्रकार गुरु gorakhnath ji का बहुत ही जो इतिहास है बहुत गौरवशाली है, बहुत प्रभावशाली इनका इतिहास रहा है। पूरे भारतवर्ष में आज भी यदि आप देखोगे तो जो कनफटे योगी होते हैं, जिन्होंने अपने कान कानों के बीच में जिनको जिन्होंने बालियां पहनी हैं, जो छिद्र जिन्होंने कानों के बीच मध्य करवा रखे हैं और जो हाथ में सोटा और अपनी केश बढ़ा के जो व्यक्ति रहते हैं, भारत के कोने कोने में भी आज आपको गुरु गोरखनाथ के शिष्य मिलेंगे। और नाथ संप्रदाय जो है, नाथ जो पंथ है, वो बहुत प्रचारित प्रसारित हुआ है और आज भी उसका प्रचार व्यापक रूप से हमारे समाज में विद्यमान है। इससे हम जानेंगे कि उनकी महानता कितनी थी, उनका कितना तप रहा है, कितनी साधना उन्होंने की है, कितना योग को एक क्रांति के रूप में उन्होंने प्रचारित किया है, एक आंदोलन के रूप में उन्होंने योग का प्रचार और प्रसार किया है, तो उनका श्रेय जाता है। तो हमने इसके बाद sidh sidhant padhati का काल हमने पढ़ा कि दसवीं शताब्दी में ही इस ग्रंथ की रचना हुई है। इसके बाद हम जानेंगे कि इसमें चैप्टर कितने हैं, यानी कि कितने अध्यायों की चर्चा की है, कितने उपदेश उन्होंने दिए हैं। तो छह उपदेश उन्होंने दिए हैं। सबसे पहले पिंड उत्पत्ति विचार, पिंड की उत्पत्ति का विचार उन्होंने दिया है, फिर पिंड का विचार उन्होंने दिया है, फिर पिंड के ज्ञान की बात वो करते हैं, फिर पिंड धारा की बात करते हैं, फिर समरसता की बात वो करते हैं, फिर अवधूत की विशेषता। इस प्रकार से छह ग्रंथ उन्होंने, छह उपदेश उन्होंने अपने ग्रंथ में sidh sidhant padhati में लिखे हैं, जिनको उपदेश कहा गया है। उन उपदेशों की चर्चा इन्होंने की है। आज हम आपके सामने सबसे पहला जो अध्याय है, जो सबसे पहला जो उपदेश है, चैप्टर है, पिंड उत्पत्ति विचार, यानी कि पिंड की उत्पत्ति का जो विचार है उसकी चर्चा आपके सामने कर रहे हैं, उसकी उसको हम आपके सम्मुख प्रस्तुत कर रहे हैं। उसमें किस तरह की चर्चा की गई है, किस तरह के योग की बात की गई, किस तरह की शक्तियों की बात की गई है, किस तरह की सत्ता की बात की गई है, किस प्रकार विभूतियों की बात की गई है, उसकी चर्चा हम आपके सामने करें। तो सबसे पहले जो फर्स्ट चैप्टर है आपका पिंड उत्पत्ति विचार, उसकी चर्चा हम आपके, तो उसमें परमानंद की जो पांच आदिम जो शक्तियां हैं उनकी चर्चा गुरु gorakhnath ji करते हैं।
तो उसको सबसे पहले उन्होंने अनामा की चर्चा की है। अनामा का अर्थ है जो नाम रहित है, जो सत्य है, नित्य है, सनातन है, उसको नाम रहित को ही उन्होंने अनामा शक्ति कहा है। अनामा शक्ति सबसे प्रमुख है, जो नाम रहित है, जिसका कोई नाम नहीं है, जो सत्य है, सनातन है, नित्य जो चली आ रही है, जो कि परमात्मा की एक शक्ति है जिसको हम कह सकते हैं, उसकी चर्चा इन्होंने की है। उसके बाद पराशक्ति की बात उन्होंने कही है। पराशक्ति का अर्थ है जो सृष्टि की जो इच्छा है, यानी कि जो सृष्टि की उत्पत्ति की जो इच्छा है, उसका जो उत्साह मात्र है कि सृष्टि की उत्पत्ति की जाए, उसकी जो इच्छा जो उत्पन्न होती है वो पराशक्ति द्वारा होती है। उसको उत्पन्न करने का जो श्रेय है वो पराशक्ति को जाता है। उसके बाद अपराशक्ति, यानी कि अनामा, पराशक्ति और उसके बाद अपराशक्ति। अपराशक्ति है जो स्पंद मात्र से उत्पन्न होती है, यानी कि जो योगी में जो स्पंद उत्पन्न होता है और उस स्पंद के उत्पन्न होने से जो शक्ति हमारे शरीर में उत्पन्न होती है उसको अपराशक्ति कहते हैं। उसके बाद सूक्ष्म, सूक्ष्म को कहते हैं, सूक्ष्म कहते हैं जो अहंकार मात्र से निर्मित होती है, अहंकार भाव से जो हमारे शरीर में निर्मित जो शक्ति उत्पन्न होती है उसको हम सूक्ष्म शक्ति कहते हैं। उसके बाद हम कुंडलिनी शक्ति कहते हैं। कुंडलिनी शक्ति जो मोक्ष कारक है, मोक्ष को प्रदान करने वाली है, इस जीवन मरण के बंधन से हमें छुटकारा दिलाने वाली है। जिस प्रकार कुंडलिनी शक्ति की बात योग हठ योग के हर ग्रंथ में मुख्य रूप से मिलती है। कुंडलिनी का अर्थ है जो हमारे सर्पिनी आकार में मूलाधार में जो हमारी जो पावर है, जो कि अनकॉन्शियस फॉर्म में रहती है, यानी कि सुप्त अवस्था में रहती है, उसको जागृत करना ही हठ योग का उद्देश्य बताया गया है। और जब आपकी कुंडलिनी शक्ति जागृत होती है तो आपके अंदर बहुत सारी विभूतियाँ, बहुत सारी शक्तियाँ आपको प्राप्त होती हैं, वो भी कुंडलिनी शक्ति से होती है। अर्थात कुंडलिनी शक्ति जो होती है वो आपकी जो मोक्ष कारक शक्ति उसको बोलते हैं, बंधन है जो जीवन मरण का जो बंधन है और जो दुखों का जो बंधन है उससे सर्वथा छूटने का काम, छुड़ छुड़ाने का जो कार्य है वो कुंडलिनी शक्ति द्वारा किया जाता है। इस प्रकार की बात उसकी शक्तियों की बात वो करते हैं। इसके बाद हम करते हैं निजा शक्ति के पांच गुण जो हैं उनकी चर्चा हम आपके सामने कर रहे हैं। जो निजा शक्ति है उसका सबसे पहला जो गुण है वो नित्यता है। नित्यता का जो अर्थ है, जिसका अर्थ है तीनों कालों में जो है नित्य है। उसके बाद फिर निरंजना शक्ति है, निस्पंदना है, उसके बाद निराभात है और निरुत्था निरुत्था जो शक्ति है। इस प्रकार की पांच शक्तियों की बात ये गुरु gorakhnath ji करते हैं। तो सबसे पहले हम नित्यता की बात करते हैं। जो नित्य है, जिसको जो सदा से चली आ रही है, जो पहले भी थी, जो अब भी है और जो आगे भी जो रहेगी, यानी कि <coughs> भूतकाल में जिसका अस्तित्व था, वर्तमान समय में जिसका अस्तित्व है, वह भविष्य में जिसका अस्तित्व रहेगा, उसको हम नित्यता कहेंगे।
जो तो उसके बाद निरंजना जो शक्ति है, अंजना का अर्थ होता है राग, द्वेष, मोह, अहंकार, लोभ, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उनको अंजना कहा गया है। और जो निरंजना है, निरंजना का अर्थ है राग, द्वेष, लोभ, क्रोध और मोह, इस प्रकार के जो ये दुख हैं इनसे सर्वथा छूटना ही निरंजना शक्ति का कार्य है। अर्थात इन इनका अभाव, राग का अर्थ है, जैसे राग को हम देखते हैं जब हमारे हमें कोई विषय भोग की वस्तु भोगी है या कोई चीज़ हमें बहुत अच्छी लगी है, उसके प्रति भोगने की इच्छा लालसा रहती है हमें कि वो बहुत अच्छी चीज़ थी, वो बहुत अच्छा अनुभव मेरा रहा या बहुत अच्छी स्वादिष्ट व्यंजन को मैंने खाया है, इस प्रकार का जो भाव है वो राग है, वो राग उत्पन्न करता है हमारे शरीर में, जो कि हमारे लिए नुकसानदायक है, बहुत हानिकारक है मोक्ष मोक्ष के मार्ग में। उसके बाद द्वेष, अर्थात जो आपका बहुत जो बुरा अनुभव कहीं रहा है, कड़वा अनुभव आपका रहा है, कोई खटास आपके मन में है, उस बात को आप स्मृति में महसूस करके या उसको याद करके आप महसूस करते हो कि वो फला जो कार्य था वो बहुत गलत हुआ और वो बहुत ही गंदा अनुभव मेरा रहा, बहुत बुरा अनुभव मेरा रहा, बहुत कड़वा अनुभव मेरा रहा है, तो आप उसको एक द्वेष के रूप में याद रखते हैं, उसको कहा गया है। फिर काम यानी कि जो वासना है <coughs> उसकी प्राप्ति के लिए आतुर रहना, वो काम है। फिर क्रोध है, अर्थात अपने अपना जो आपका जो स्वभाव है उसको क्रोधित कर लेना, छोटी छोटी बात पे भी अपना आपा खोना, इस प्रकार का जो भाव है वो क्रोध का है। फिर मोह है, सारी जो सांसारिक जो विषय भोग की जो वस्तुएं हैं, जो डेली रूटीन की हमारी चीज़ें हैं, और जो जो नष्ट होने वाली जो चीज़ें हैं, जिनका सर्वथा पता है कि आपको ये नष्ट होंगी ही होंगी, उनके प्रति आपका जो लगाव है, वो जो लगाव है वो मोह को प्रदर्शित करता है। और जो निरंजना जो शक्ति शक्ति है, निरंजना शक्ति में आपका राग, द्वेष, लोभ, क्रोध, मोह, ये जो पांचों चीज़ें हैं ये आपकी छूट जाती हैं। इनसे रहित जो शक्ति होती है उसका नाम निरंजना शक्ति है। उसके बाद आपकी जो शक्ति है निष्पंदना जो शक्ति है, निष्पंदन का अर्थ, स्पंदन का जो अर्थ है वो चंचलता है, और निष्पंदन का जो अर्थ है वो चंचलता चा, चा से रहित है। अर्थात जब हमारा मन चंचल होता है तो हमारा मन भटकता रहता है, कहीं नहीं लगता, हम एकाग्र नहीं हो पाते या फिर हम किसी एक चीज़ के ऊपर कंसंट्रेट नहीं कर पाते अच्छी तरह से। और जब चंचलता समाप्त हो जाती है तो निष्पंदना जो शक्ति है उसका उदय होता है, और निष्पंदना शक्ति का उदय ही मन की चंचलता को हटाने से होता है। जिस प्रकार चित्त की एकाग्रता की बात योग सूत्र में maharshi patanjali जी करते हैं, <coughs> गीता में मन के निग्रह की बात भगवान श्री कृष्ण करते हैं कि इस मन के निग्रह की आवश्यकता है। तो अर्जुन कहते हैं कि इस ये जो मन है इसको वश में करना बहुत कठिन है, इस ये बहुत शक्तिशाली है, बलशाली है, इसमें बहुत सारा अपार ताकत इसके अंतर्गत है, तो उसको कैसे और किस प्रकार वश में किया जाए। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि निश्चित ही जो मन है वो बहुत चंचल है और इसकी चंचलता सबको पता है। जिस प्रकार आप रेत को मुट्ठी में नहीं रोक सकते या पानी को मुट्ठी में आप नहीं रोक सकते, ठीक उसी प्रकार मन को वश में करना भी इतना ही दुर दुराह और कठिन उन्होंने बताया है। परंतु उन्होंने कहा है निरंतर अभ्यास और वैराग्य के द्वारा इस चीज़ को आप प्राप्त कर सकते हो। अभ्यास और वैराग्य के द्वारा आप मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हो। ये एक योग मार्ग बताया है योग maharshi patanjali जी ने। इसी बात को प्रमाणित करने के लिए भगवान श्री कृष्ण भी कहते हैं कि जो आपका अभ्यास और जो वैराग्य है उसके द्वारा आप अपने जो आपकी जो मन की जो चंचलता है <coughs> उसको सर्वथा समाप्त कर सकते हैं, उसको ख़त्म कर सकते हैं और एकाग्रता को आप प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार जब आपके अंदर एकाग्रता का भाव पैदा हो जाता है और जो चंचलता का भाव आपका समाप्त हो जाता है, उस समय की जो जो शक्ति होती है वो निष्पंदना शक्ति आपकी कही जाती है। तब निष्पंदना शक्ति का उदय आपके भीतर होता है। इस प्रकार इसके बाद निराभासता, निराभासता भासता जो आपकी जो शक्ति है उस वो जो शक्ति है वो जब उत्पन्न होती है वो भेद रहित होती है, उसमें किसी प्रकार का भेद नहीं होता। भेद जो होती है, दो तरह की चीज़ें होती है, एक तो भेद होता है और एक अभेद होता है, यानी कि भेद रहित जो चीज़ है उसको निराभासता शक्ति कहा गया है। उसके बाद निस्तता, निरुत्ता, निरुत्ता कहा गया है। उसको उसमें जो परिणाम जो रहित है, जिसका किसी प्रकार का परिणाम नहीं निकलता, उस प्रकार की जो शक्ति आपके शरीर में उदय होती है उसको निरुत्थान शक्ति कहा गया है। उसका उदय आपके ये निजा शक्ति के पांच गुण मैंने आपको अभी बताए। इसके बाद हम चर्चा करते हैं पराशक्ति के पांच गुणों की, कि परा जो शक्ति है उसके पांच गुण कौन से कौन से हैं, किस प्रकार से उनकी व्याख्या की गई है गुरु gorakhnath ji ने। तो सबसे पहले अस्तिता की बात उन्होंने कही है कि जो अस्तिता है, अस्तिता किस प्रकार की है। अस्तिता वैसी ही है जिस प्रकार जिसका अस्तित्व रहा है, जो सनातन रही है और जो नष्ट नहीं हो सकती, यानी कि जो सर्वथा विद्यमान थी, है और रहेगी, उस प्रकार की जो ताकत है, उस प्रकार की जो शक्ति है वो अस्तिता है, जिसका अस्तित्व बना रहे और जिसके अस्तित्व पे कोई खतरा न हो, जिसके जिसका अस्तित्व नष्ट ना हो, उसको अस्तिता कहा गया है। अस्तिता के बाद आपका अप्रमेयता, जो परिच्छेद रहित होती है, जिसमें किसी प्रकार का छेद नहीं होता, उसको परिच्छेद कहा गया है। वो जो अवस्था होती है वो आपकी अप्रमेयता की है। उसके बाद अभिन्नता, अभिन्नता का अर्थ है दो तरह की चीज़ें होती है, एक भिन्नता होती है, एक अभिन्नता होती है। भिन्नता का अर्थ है दो अलग अलग जो वस्तुएं हैं, अलग अलग जो चीज़ें हैं, उनको अभिन्नता भिन्नता कहा गया है, यानी दो चीज़ों में भिन्नता।
दो व्यक्ति हैं, दो पुस्तकें हैं, दो गुरु हैं, दो तरह की गाड़ियां हैं, उनमें भिन्नता हो सकती है। ये दूसरी कंपनी की गाड़ी है, ये दूसरी कंपनी की गाड़ी है, ये किसी और राइटर की बुक है, ये किसी और प्रकाशन की बुक है, या ये फलां व्यक्ति ने वो ड्रेस पहन रखी है, उसने वो ड्रेस पहन रखी है, या वो महिला है या वो पुरुष है। इस प्रकार की भिन्नता हमारे समाज में मिलती है, बहुत सारी चीज़ों में हमारे मिलती है, दिन में मिलती है, दिन रात में भिन्नता है। और उस भिन्नता से रहित जो चीज़ है उसको अभिन्नता कहा गया है, जिसमें किसी प्रकार की भिन्नता ना हो, जो समान हो, एक रूप हो, तो उस प्रकार की जो शक्ति रही है उसको अभिन्नता कहा गया है। अभिन्नता जो तीसरी पराशक्ति का जो तीसरा जो गुण है वो अभिन्नता है। अभिन्नता के बाद अनंतता की बात आती है। जो अनंतता जो शक्ति है वो अविनाशी है, वो नित्य है, उसका जिसका नाश ना हो, जिसका नाश हो ही नहीं सकता, वो अनंतता है, जो अनंत समय तक रहेगी, यानी कि जो सृष्टि के आदिकाल से उत्पन्न है और जो सृष्टि के प्रलय काल तक जो मौजूद रहेगी उसको अनंतता शक्ति कहा गया है। उसके बाद अत्यता अव्यक्तता कहा गया है, जो बिल्कुल सूक्ष्म है, जो अणु से भी छोटी है, छोटे से छोटा जो जैसे अणु होता है, सूक्ष्म होता है, उस तरह की जो सूक्ष्मतर जो शक्ति होती है उसको अव्यक्तता कहा गया है, जिसको व्यक्त ही ना किया जा सके, जिसको व्यक्त व्यक्त उसको कर सकते हैं जिसको हम देख सकते हैं, और व्यक्त करना उसी को आता है जो किसी को देख सके, जिसका कोई स्ट्रक्चर आपके सामने हो, और जिसका स्ट्रक्चर ही नहीं आप उसको व्यक्त नहीं कर सकते। तो जो व्यक्त रहित जो चीज़ है उसको अव्यक्त शक्ति इसमें पराशक्ति के पांच गुणों में कहा गया है। इसके बाद हम चर्चा करते हैं अपराशक्ति के जो पांच गुण हैं उनकी चर्चा हम आपके सामने कर रहे हैं। अपराशक्ति के पांच गुण हैं सफुरता, सफुरता, सफारता, सफोरता और सफुर्तिता। इस प्रकार के जो पांच गुण हैं वो आपके इसमें अपराशक्ति के जो पांच गुण हैं उनमें है। उसमें सबसे पहले सफुरता की बात हम करते हैं। सफुरता का अर्थ है संचालन करना। जो भी पूरे शरीर में संचालन का जो कार्य है वो सारा सफुरता शक्ति के द्वारा किया जा सकता जाता है, जो कि अपराशक्ति के पांच गुणों में सबसे पहला जो गुण है वो सफुरता है। सफुरता का अर्थ है संचालन करना, किसी भी चीज़ का संचालन करना, अपने मन का, मस्तिष्क का, दिमाग का, दिल का जो भी संचालन है, बॉडी का मूवमेंट है, उसको हम सफुरता के अंतर्गत रखते हैं। फिर उसके बाद सफुटता की बात आती है। सफुटता का अर्थ है जो प्रकाशित करे, आलोकित करे। जिस प्रकार सूर्य हमें प्रकाशित करता है, हमारे इस ब्रह्मांड को, पूरे ब्रह्मांड को एक एक ऊर्जा से, एक प्रकाश से प्रकाशित करता है, उस प्रकार का जो प्रकाशित जो करने का जो काम है वो सफुटता शक्ति के द्वारा किया जाता जा सक जाता है। जो प्रकाशित करने की जो शक्ति शक्ति होती है, जो क्षमता होती है, वो सफुटता के अंदर होती है। उसके बाद सफारता यानी कि संयमन, संयमन की जो ताकत होती है वो अपराशक्ति के चौथे गुण के अंतर्गत रखी गई है। तीसरे में संयमन उसको रखा गया। उसके बाद सफोटता की बात करते हैं, जो प्राकट्य है, जो प्रकट होने की जो क्षमता जिसमें है, जो प्रकटशील है, जो प्रकट हो सकता है, उसको हम सफोटता के अंतर्गत रखते हैं। उसके बाद सफुर्तिता, सफुर्तिता का अर्थ है प्रोत्साहन करना, किसी भी चीज़ को प्रोत्साहित करना, किसी भी चीज़ को आगे बढ़ाना, उसको हम स्फूर्तिता के अंतर्गत रखते हैं। इस प्रकार की बात अपराशक्ति के पांच गुणों की चर्चा हमने आपके सामने की। इसके बाद हम आपके सामने सूक्ष्म शक्ति के पांच गुणों की चर्चा करेंगे कि सूक्ष्म शक्ति है उसके जो पांच गुण हैं, निरंतरता, निरंतरता, निश्चयता, निश्चयता व निर्कल्पता है, उसकी हम चर्चा कर रहे हैं। तो जो निर, निरसनता है, निरंशनता है, उसका जो काम है वो अहम का जो भाव होता है हमारे शरीर में होता है, मैं ही सर्वश्रेष्ठ हूँ, मैं ही ज्येष्ठ हूँ, मैं ही ए, सब कुछ हूँ, मैं ही सर्वे सर्वा हूँ, मैं ही सबसे शक्तिशाली हूँ, इस प्रकार का जो भाव होता है वो अहम का जो भाव होता है, उस अहम के भाव से रहित जो शक्ति होती है, रहित जो गुण होता है, उसको हम निरसनता कहते हैं। उसका अहम का सर्वथा अभाव उसके अंतर्गत रहता है। उसके बाद निरंतरता की बात हम करते हैं। निरंतरता का अर्थ है बिल्कुल जो निरंतर चलती रहे, जिसमें किसी प्रकार का रुकावट, किसी प्रकार का व्यवधान ना हो। जिस प्रकार जल की धारा निरंतर बहती रहती है, जिस प्रकार नदी बहती है, नदी में जल को, जल का जो प्रभाव है वो निरंतर रहता है, हवा का जो प्रभाव है वो निरंतर रहता है, किसी प्रकार की रुकावट उस पर नहीं आती। इस प्रकार की जो चीज़ है वो निरंतरता उसका गुण है, सूक्ष्म शक्ति का एक गुण है। उसके बाद निश्चितता जो है वो सभी और व्याप्त, यानी कि उसकी जो व्याप्ति है, जो उसकी उपस्थिति है, वो सब जगह मौजूद है। किसी तरह का को जो स्पेस ऐसा नहीं है जिसमें वो मौजूद ना हो, उसको हम कहेंगे। उसके बाद निश्चयता, निश्चयता का है जो संशय है, जो दुख है और जो भ्रम की जो स्थिति रहती है मस्तिष्क में, दिमाग में, दिल में, उससे रहित जो शक्ति होती है, उसका जो अभाव होता है, उसको हम निश्चयता शक्ति के अंतर्गत रखते हैं। फिर निर्कल्पता जो शक्ति है उसको कहते हैं संकल्प रहित जो शक्ति होती है, उसको हम निर्विकल्पता के अंतर्गत रखते हैं, जिसमें किसी प्रकार का संकल्प ना हो। ये भी सूक्ष्म शक्ति का एक गुण है। इस प्रकार हमने पांच जो सूक्ष्म शक्ति के जो पांच गुण हैं उनकी चर्चा आपके सामने की। इसके बाद हम चर्चा करते हैं कुंडलिनी शक्ति के जो पांच गुण हैं, अर्थात जो कुंडलिनी शक्ति जो मोक्ष कारक है, बंधन और दुख से आपको सर्वथा छुटा सकती है, उसको उसके जो गुण है पूर्णता, प्रतिबिंबता, प्रबलता, प्रोचलता व प्रत्यक्ष मुक्ता जो उसके गुण हैं उनकी चर्चा हम आपके सामने कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम पूर्णता की चर्चा करते हैं। पूर्णता का अर्थ है कंप्लीट जो चीज़ें हैं, यानी कि संपूर्ण जो चीज़ें हैं उसको हम संपूर्ण में रखते हैं, पूर्णता में रखते हैं, यानी कि जो संपूर्ण हो, किसी तरह का कोई जिसमें अभाव ना हो, जिस प्रकार का कोई कमी जिसके अंतर्गत ना हो, उसको हम पूर्णता के अंतर्गत रखते हैं। ये भी कुंडलिनी शक्ति का जो है पहला गुण है, जो कि संपूर्णता को प्रदर्शित करता है। उसके बाद प्रतिबिंबता, यानी कि एज it is, जैसी शक्ति आपके भीतर है वैसे ही आपको का उसको आपको भास होना, उसी प्रकार का आपको आभास होना जो है वो प्रतिबिंबता के अंतर्गत उन्होंने रखा है। ये भी कुंडलिनी शक्ति का दूसरा जो गुण है उसके अंतर्गत है। उसके बाद प्रबलता यानी कि शक्ति संपन्न प्रबलता यानी कि जो प्रबलता है, जो प्रबल है, जो मजबूत है, जो शक्तिशाली है, जिसके अंतर्गत सामर्थ्य है, वो भी कुंडलिनी शक्ति का एक गुण है तीसरा, जिसको कहें प्रोचलता। उसके बाद जो है वो जो नित्य जो वर्धमान है, जो निरंतर जो बढ़ता हुआ जो क्रम है, यानी कि निरंतर बढ़ रहा है, जिसको जो बिल्कुल कभी नहीं घट रहा और घटते हुए क्रम में नहीं, वो बढ़ते हुए जो क्रम में है, उसको हम प्रोचलता के अंतर्गत रखते हैं। प्रोचलता उसका एक गुण है कुंडलिनी शक्ति का ही। उसके बाद प्रत्य प्रत्यमुखता है, जो सृष्टि क्रम की जो सामग्री है, यानी कि जो सृष्टि की जो उत्पत्ति हुई है उसकी जो सामग्री है, उसका जो भाव भाव है, उसकी जो बात है, वो भी कुंडलिनी शक्ति के द्वारा ही है, वो उसका जो है पांचवा गुण है। इस प्रकार की बात कुंडलिनी शक्ति के पांच गुणों के अंतर्गत हमने की। इसके बाद हम चर्चा करते हैं जो परपिंड उत्पत्ति का के जो पांच जो अधिष्ठात देव हैं, अधिष्ठात्र देव हैं, उनकी चर्चा हम आपके सामने कर रहे हैं। उसमें अपरमपद है, परमपद है, शून्य है, निरंजना निरंजनम है और परमात्मा है। इस प्रकार की बात हम आपके सामने करेंगे। जो अपरमपद है, अपरमपद का अर्थ है कि जो जिसका जो पद है वो सबसे परम है, परम अर्थात श्रेष्ठ है, यानी कि जो सबसे ऊंचा जो पद है उसको परम पद, अपरम पद कहा गया है, जो कि सबसे ऊंची जो श्रेणी में रखते हैं, जो परमात्मा, ईश्वर और भगवान जिसको आप कहते हैं, उसको रखा गया है। परम पद में भी उसको रखा गया है। उसके बाद हम शून्यम, यानी कि जो शून्य है, जिसको किसी से विभाजित नहीं किया जा सकता, किसी प्रकार की छेड़छाड़ जिससे ना हो, वो भी पांच जो अधिष्ठात्र देव हैं उनका एक गुण है। उसके बाद निरंजनम है, वो भी उसका एक गुण है। परमात्मा जो है, परमात्मा अर्थात ईश्वर का ही एक नाम है। ये सारे ईश्वर के ही गुण हैं। किस प्रकार के जो गुण हैं वो ईश्वर के गुण हैं। अधिष्ठात जो देव हैं उनके गुणों ने रखा गया है परपिंड परपिंड उत्पत्ति विचार के अंतर्गत। इसके बाद हम चर्चा कर रहे हैं अपरम की जो पांच गुण हैं उनकी चर्चा हम कर रहे हैं। अपरम की जो पांच गुण हैं उनके अंतर्गत हमने सबसे पहले अकलतव को रखा गया है, फिर अनुपमतव को रखा गया है, अपरमतव को रखा गया है, अनुर्तव को रखा गया है और उसके बाद अनुद्धतव रखा गया है। इस प्रकार के भी अपरम के जो पांच गुण हैं इस प्रकार से वो शामिल किए गए हैं। इसके बाद हम परम पद के जो पांच गुण हैं उनकी चर्चा करते हैं। जो निष्कल है, किसी प्रकार का जिसमें दोष नहीं है, दोष रहित है, उसको हम निष्कल कहेंगे। सूक्ष्मतर कहेंगे, जिसके आगे जिसके टुकड़े ना हो सकें, यानी कि जो छोटे से छोटा जो अणु है उसके बाद जिसको विभाजित नहीं ना किया जा सकते, जा सके, उसको सूक्ष्मतर कहेंगे, यानी कि सूक्ष्म से जो सूक्ष्म है उसको। उसके बाद हम अचल कहेंगे, जिसमें किसी प्रकार की चलायमानता नहीं है, जो अचल है, अपने स्थान पर विद्यमान है, जिस प्रकार भूमि का भी गुण होता है कि वो अचल होती है, इस प्रकार का भी उसमें भाव रहता है।
उसके बाद अद्वय और अनाधार, यानी कि जिसका आधार आधार ना हो, निराधार जो हो, उसको भी इसके अंतर्गत रखा गया है परमपद के पांच गुणों के अंतर्गत। तो हमने इसमें चर्चा की परमपद के पांच गुणों की। इसके बाद हम चर्चा कर रहे हैं शून्य के जो पांच गुण हैं उनकी चर्चा हम आपके सामने कर रहे हैं। शून्य की बात लीनता है, पूर्णता है, उन्मानी है, लोलता और मूर्छा। इस प्रकार के जो शून्य के गुण हैं वो सबसे पहले लीनता को उसमें रखा गया है, उसके बाद पूर्णता को उसमें रखा गया है, उन्मानी को उसमें रखा गया है, लोलता और मूर्छा को रखा गया है, जिसकी चर्चा हम आपके सामने अगले व्याख्यान में करेंगे कि इनकी डिस्क्राइब आपके सामने करेंगे। इस व्याख्यान में इतना ही। आप सबका धन्यवाद।